Hello everyone, welcome to Origin. आज की इस क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हमारे सप्लीमेंट्री रीडर बुक का फर्स्ट चैप्टर, जिसका नाम है the third level. बहुत ही मिस्ट्री वाला चैप्टर है और बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर है, तो इस चैप्टर में हमें बहुत ही मजा आने वाला है। सबसे पहले हम एक बार चेक कर लेते हैं कि आज के इस सेशन में हम क्या-क्या देखने वाले हैं। And most important thing, exam point of view से ये चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज के इस सेशन में हमारे क्या-क्या होगा, चैप्टर की स्केच होगी, then story की summary, NCERT, PYQs and long answer questions. और यहाँ पे हमारा बहुत अच्छे तरीके से ये चैप्टर जो है वो प्रिपेयर हो जाएगा एंड एग्जाम के लिए हम पूरी तरीके से रेडी हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम इस चैप्टर का एक स्केच देख लेते हैं। हमारे सामने कौन-कौन से कैरेक्टर्स आएंगे। चार्ली, जो कि इस स्टोरी का मेन कैरेक्टर है, ये पूरी स्टोरी है वो चार्ली के ऊपर सेटअप है, जो मेन फोकस है यहाँ पे वो चार्ली के ऊपर ही है। एंड नेक्स्ट जो है वो ल्यूजा, ल्यूजा जो है वो चार्ली की वाइफ है, जो चार्ली हमारा मेन कैरेक्टर है उसकी वाइफ। एंड सैम, सैम जो है वो चार्ली का दोस्त है जो कि उसका साइकाट्रिस्ट भी है। अब ये स्टोरी है किस चीज के बारे में? थर्ड लेवल एक स्टोरी है एक ऐसे आदमी के बारे में जिसका नाम चार्ली है, जिसकी एज कितनी है, 31 ईयर ओल्ड। तो 31 साल के एक आदमी की स्टोरी है जिसे ऐसा लगता है कि न्यूयॉर्क के ग्रैंड सेंट्रल रेलवे स्टेशन में एक थर्ड लेवल भी है। उसे ऐसा क्यों लगता है, ये सारी चीजें हम आज की इस स्टोरी में डिस्कस करेंगे। बट अब आपका पूरा ध्यान होना चाहिए इस वीडियो के ऊपर, क्योंकि अब हम इस स्टोरी, इस हमारे इस सेशन का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो होता है, जिसे हम कहते हैं स्टोरी की समरी, वो स्टार्ट करने वाले। क्योंकि अगर समरी आपको समझ में आ गई तो सारे नए क्वेश्चंस आपसे बहुत ही आसानी से बनेंगे। तो अब हम स्टार्ट करने वाले हैं इस स्टोरी की summary, the third level by Jack Finney. इस स्टोरी का मेन कैरेक्टर है चार्ली। उसे लगता है कि न्यूयॉर्क का जो ग्रैंड सेंट्रल रेलवे स्टेशन है उसका एक थर्ड लेवल भी है। एक्चुअली में वहां सिर्फ दो लेवल्स ही हैं, बट उसे ऐसा लगता है कि New York grand central railway station का एक थर्ड लेवल भी एग्जिस्ट करता है। और वो ये चीज को अपने दोस्त, जो उसका एक साइकाट्रिस्ट फ्रेंड है, सैम को एक्सप्लेन करता है। सैम का कहना यह है कि ये जो थर्ड लेवल है ये तुम्हें सिर्फ एक इमेजिनेशन है, ये तुम्हारा एक डे ड्रीमिंग है। किस लिए? क्योंकि तुम ये जो डे टू डे लाइफ की जो एक्टिविटीज की जो बर्डन है इनके थ्रू तुम तंग आ चुके हो एंड अब तुम्हें इसको एक एस्केप करना है, इसलिए तुम्हें थर्ड लेवल नजर आ रहा है। एंड चार्ली को एक आदत थी स्टैम्प कलेक्शन की, तो सैम कहता है कि ये जो तुम्हारी स्टैम्प कलेक्शन की जो आदत है वो भी एक एस्केप करने का तरीका है रियलिटी से। तो इस पे चार्ली का रिप्लाई ये होता है कि ठीक है, मेरा ये जो आदत है वो एस्केप करने के लिए है रियलिटी से, बट मेरे दादाजी भी स्टैम्प कलेक्शन करते थे एंड उस टाइम पे तो किसी तरीके का बर्डन नहीं होता था, हर कोई बहुत खुशी से जीता था, तो वो स्टैम्प कलेक्ट करके क्यों रियलिटी से भागना चाहते, ये करके वो उसे एक्सप्लेन करता है। अब होता क्या है, एक दिन चार्ली अपने ऑफिस में लेट नाइट तक काम करते रहता है एंड जब वो लेट नाइट से काम करते रहता है तो उसे फिर अब घर जाने की जल्दी होती है। तो वो ये सोचता है कि क्यों ना मैं ग्रैंड सेंट्रल रेलवे स्टेशन से एक सबवे ले लूं अपने घर के लिए। तो वो तेजी से भागते हुए जाते रहता है रेलवे स्टेशन के अंदर। इस टाइम वो ये कहता है कि जो ग्रैंड सेंट्रल रेलवे स्टेशन है वो एक पेड़ की तरह है। जिस तरीके से पेड़ में नए नए ब्रांचेस निकलते रहते हैं, उसी तरीके से ग्रैंड सेंट्रल रेलवे स्टेशन में कई सारे पाथवेज है जहां पे अलग अलग हर दिन उसको नया एक रास्ता मिलता है। तो वो ग्रैंड सेंट्रल रेलवे स्टेशन में तेजी से जाते रहता है कि मेरे को सबवे पकड़ के जल्दी से घर पहुंचना है, एंड वो टिकट परचेस करने के लिए घूमते रहता है। अब वो जब वो फर्स्ट लेवल पे रहता है, वो फर्स्ट लेवल से सेकंड लेवल पे अब आ जाता है। जाते जाते सेकंड लेवल पे भी उसे टिकट काउंटर नहीं मिलता है, तो वो चलते ही रहता है। उसे एक दरवाजा दिखता है, एक डोर दिखता है, काफी नया डोर उसे लगता है। तो वो सोचता है मैं यहां से जाता हूं, शायद मैं जल्दी घर पहुंच जाऊं। तो वो उस डोर पे एंटर कर देता है, उस पाथवे पे एंटर करता है। वो जैसे ही आगे जाता है उसे अंधेरा दिखने लगता है, उसे कुछ समझ नहीं आता क्या है, तो वो वापस आने की सोचता है। बट जैसे ही वो वापस आने की सोचता है तब उसे हैमरिंग की और लोगों की आवाज सुनाई देती है, ट्रेन की सीटी की आवाज सुनाई देती है। तो उसे लगता है कि शायद कुछ आगे है। एंड जैसे ही वो आगे वहां पे जाता है उसे अलग ही नजारा दिखाई देता है। आगे जो उसे दिखाई देता है वो यह है कि जो लैंप पोस्ट है उसमें लाइट की जगह मशाल जली हुई है। बहुत ही कम टिकट काउंटर है और वहां के जितने भी लोग हैं वो पुराने जमाने के नाइनटीन सेंचुरी के कपड़े उन्होंने पहन के रखे हैं। जैसे ही चार्ली वहां पहुंचता है, चार्ली को यह पता चल जाता है कि वो Third Level पर पहुंच चुका है। अब जब चार्ली Third Level पर पहुंच जाता है तो उसे काफी एक्साइटमेंट हो जाती है। अब वो सोचता है कि क्यों ना मैं वहां जाऊं जहां मेरे दादाजी रहते थे। 1894 वो टाइम था जब वर्ल्ड वॉर फर्स्ट को 20 साल बचे थे होने में, एंड वर्ल्ड वॉर फोर्थ को, वर्ल्ड वॉर सेकंड को तो 40 साल बचे थे। तो वो क्या सोचता है कि अब मैं दो टिकट लेता हूं, मैं और अपनी वाइफ के लिए, एंड यहां से मैं अपने गांव चला जाऊंगा। वो टिकट काउंटर पे जाता है एंड वहां वो बोलता है कि मुझे दो टिकट चाहिए, एंड वो दो टिकट टिकट काउंटर वाला उसे देता है और वो उसे अपनी करेंसी देता है। बट टिकट काउंटर वाला वो न्यू करेंसी रहती है, उस टाइम पे अलग करेंसी चलती रहती थी। एक चीज यहाँ पे और होती है, जब चार्ली Third Level पे पहुंचता है तो उसे कंफर्म करना होता है कि क्या मैं सच में Third Level पे पहुंच चुका हूं, क्या मैं सच में नाइनटीन सेंचुरी के टाइम पे पहुंच चुका हूं। इस चीज को कंफर्म करने के लिए वो एक न्यूज़पेपर खरीदता है जिसका नाम होता है द वर्ल्ड, एंड उसका डेट रहता है 1894 का। तो उसे कंफर्म हो जाता है कि हाँ मैं नाइनटीन सेंचुरी में पहुंच चुका हूं। अब टिकट काउंटर वाले को जब वो पैसा देता है तो टिकट काउंटर वाला उसे बहुत ही अजीब नजर से घूरता है और उसे वो कहता है कि यहां पे चालाकी मत करो तुम, मैं तुम्हें पुलिस से कंप्लेन कर दूंगा कि तुम नकली नोट चलाने का ट्राई कर रहे हो और तुम जेल चले जाओगे। तो जेल जाने से बचने के लिए चार्ली क्या सोचता है कि अब तो मुझे बच के भागना होगा, तो जेल जाने से बचने के लिए वो Third Level छोड़ के भाग जाता है।
अब जैसे ही वो The Third Level से बाहर आता है तब उसे पता चल चुका है कि अब मुझे उसे क्या क्या करना है। एंड वो क्या करता है, वो जाता है बैंक जाता है, तीन सौ डॉलर्स उसे देता है एंड तीन सौ के बदले उसके पास सिर्फ टू हंड्रेड डॉलर्स आते हैं। बट वो खुश हो जाता है कि चलो ये जो दिन भर की भाग दौड़ है इससे मुझे छुटकारा मिलेगा। एंड वो दो सौ डॉलर लेके फिर से वो ग्रैंड सेंट्रल रेलवे स्टेशन पहुंचता है अपनी वाइफ को लेके। अब वो दोनों क्या है, ग्रैंड सेंट्रल रेलवे स्टेशन को ढूंढने लगते हैं। वो पूरा The Third Level के तलाश में निकल जाते हैं, हर तरफ वो लोग घूम आते हैं, लेकिन The Third Level जो है वो उन्हें नहीं मिलता। और अब उसकी वाइफ जो है उसे काफी परेशान हो जाती है कि ये इस तरीके की बातें सोच रहा है, तो उसे समझाती है कि ये सोचना तुम बंद कर दो। और चार्ली फिर से अपना स्टैम्प कलेक्शन का आदत जो है वो फिर से अपने ऊपर लगा लेता है। कुछ दिन बाद उसे पता चलता है कि उसका जो साइकाट्रिस्ट दोस्त है, उसका जो साइकाट्रिस्ट फ्रेंड है सैम, वो गायब है। बट then उसे सैम का लेटर मिलता है। लेटर थोड़ा देर बाद मिलता है, बट उसे ये रियलाइजेशन हो जाता है कि जो सैम है उसके The Third Level मिल चुका है एंड वो नाइनटीन सेंचुरी में अब जी रहा है। चार्ली को ऐसा लगने लगता है। एंड then एक दिन ड्रॉर में घूमते घूमते चार्ली को एक लेटर दिखता है एंड उस लेटर पे जो डेट है वो उसके, जो एड्रेस है वो उसके ग्रैंडफादर का है एंड वो लेटर चार्ली के नाम पे लिखी गई है सैम के द्वारा एंड डेट है 1894 का। अब वो चार्ली वो लेटर ओपन करता है तो उसमें उसे पता रहता है कि सैम जो है वो नाइनटीन सेंचुरी में पहुंच चुका है, उसे The Third Level मिल गया। अब यहाँ पे उसे ये लगता है कि सैम को, सैम जो था उसे चार्ली के एक्सपीरियंस से पता चल चुका, चल, चल चुका था कि जो The Third Level पर है उस पर हर व्यक्ति सिर्फ एक बार जा सकता है, The Third Level पर दोबारा नहीं जाया जा सकता। तो सैम जो है वो पहले से ही सारी करेंसी जो है अपने पास वो रख लेता है एंड वो वहां पे चले जाता है। अब चार्ली को समझ में आ चुका है तो सैम जो है उस लेटर पे लिखे रहता है कि तुम The Third Level की तलाश जारी रखो, The Third Level एग्जिस्ट करता है। अब चार्ली को यह पता चल चुका है कि The Third Level एग्जिस्ट करता है एंड चार्ली ये सोच रहा है कि सैम जो है वो पैसे लेके गया है अच्छे से एंड एट हंड्रेड डॉलर्स उसने कन्वर्ट कराए हैं ओल्ड करेंसी पे। ये चीज भी सैम को पता चलती है उस लेटर के थ्रू। तो अब सैम को ऐसा लगता है कि एट हंड्रेड डॉलर इनफ है सैम को वो बिजनेस प्रैक्टिस करने के लिए, वो जॉब करने के लिए जो वो नाइनटीन सेंचुरी में जाके करना चाहता था। क्योंकि सैम साइकाट्रिस्ट है बट नाइनटीन सेंचुरी में तो हर कोई खुश रहता था, किसी को डिप्रेशन की, निगेटिविटी की प्रॉब्लम नहीं थी, तो उसे साइकाट्रिस्ट का जो जॉब है वहां वो नहीं कर पाता, इसलिए उसे नया जॉब वहां पे ढूंढना पड़ेगा एंड एट हंड्रेड डॉलर्स इसके लिए सफिशियंट है। और इस तरीके से हमारी स्टोरी जो है वो एंड हो जाती है। अब यहाँ पे हमें यह सीखना है कि इस स्टोरी का मोरल क्या है, इस स्टोरी से हमें पता क्या चलता है। तो इस स्टोरी से ये चीज हमें कीवर्ड ये निकालनी है कि The Third Level जो है वो रूट ऑफ एस्केपिज्म है। लोग The Third Level पे जाना चाहते हैं, कोई भी The Third Level पे इसलिए जाना चाहता है क्योंकि जो डे टू डे एक्टिविटीज में जो, जो भी गंदी प्रैक्टिसेस सोसाइटी में हो रही है, जितना भी burden day to day life में हमें मिल रहा है, उन सबसे हमें छुटकारा चाहिए एंड इसीलिए वो जो है एटीन से नाइनटीन सेंचुरी में थर्ड लेवल पे जाना चाहते हैं। एंड इस तरीके से हमारी जो स्टोरी है the third level by Jack Finney यहाँ पे एंड हो जाती है। बहुत ही ब्यूटीफुल स्टोरी थी, मिस्टीरियस स्टोरी थी and exam point of view से बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टोरी ये है। अब हमें इसके कुछ क्वेश्चंस करने हैं, then ये जो हमारा चैप्टर है वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। तो देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। Okay, so what does the third level refer to. अब देखिए पहला ही क्वेश्चन मैं आज आपको होमवर्क दे रहा हूं, क्योंकि मैंने कई बार आपको बताया कि अभी मैंने जस्ट एक्सप्लेन किया कि थर्ड लेवल पे यहां पे उसका मतलब क्या है। तो ये क्वेश्चन क्या है, ये है होमवर्क। इसका आंसर आपको कमेंट में करना है एंड मैं सारे कमेंट बहुत ही ध्यान से पढ़ता हूं। Next question, does Charlie agree that stamp collecting habit is a way of escapism, why? अब चार्ली को क्या लगता है, क्या चार्ली को ऐसा लगता है कि स्टैम्प कलेक्शन जो है वो एस्केपिज्म का एक तरीका है? नो, चार्ली को ऐसा नहीं लगता। क्यों ऐसा नहीं लगता है कि जो स्टैम्प कलेक्शन वो एस्केपिज्म का वे नहीं है? क्योंकि वो कहता है कि उसके जो ग्रैंडफादर थे वो भी क्या करते थे, वो भी स्टैम्प कलेक्ट करते थे। बट जब वो नाइनटीन्थ के सेंचुरी में स्टैम्प कलेक्ट करते हैं तो वो किस रियलिटी से भागना चाहते हैं? नाइनटीन सेंचुरी में तो हर कोई खुश रहता है, किसी को डिप्रेशन नहीं है, सारी रियलिटी अच्छी, तो वो क्यों रियलिटी से भागना चाहते हैं? इसलिए जो चार्ली है वो ये यकीन नहीं करता कि स्टैम्प कलेक्शन जो है वो एस्केपिज्म से, रियलिटी से एस्केप करने का तरीका है। एंड उसका रीजन क्या देता है, अपने ग्रैंडफादर के स्टैम्प कलेक्शन की हैबिट को वो उसका रीजन बताता है। Okay, forward to our next question, how did Charlie ascertain that he had reached 1894 world? अब वो चार्ली किस तरीके से कंफर्म करता है? एसर्टेन मतलब कंफर्म करना। तो मैंने आपको बताया कि वो किस तरीके से कंफर्म करता है। वो क्या करता है, एक न्यूज़पेपर परचेस करता है द वर्ल्ड नाम की, एंड द वर्ल्ड नाम की न्यूज़पेपर में उसे डेट पता चलती है 1894, एंड इसी तरीके से वो कंफर्म करता है कि वो जो है नाइनटीन सेंचुरी में पहुंच चुका है। बट हम आंसर में डायरेक्ट नहीं लिख देंगे कि वो न्यूज़पेपर परचेस करके जानता है कि वो 1894 में प-, पहुंच चुका है। पहले हमें एक्सप्लेन करना है कि उसे डिफरेंट क्या लगा। तो हम आंसर किस तरीके से लिखेंगे, when Charlie arrived at the third level he saw various strange things. The first thing he saw was that lamp post didn't have, uh, light bulb. Instead of the light bulb, the lamp, the lamp post consisted of a gas light. Gas light means मशाल. Next चीज जो उसे दिखती है कि the people of the people at the third level wore different clothes that, uh, than the people, uh, who wear the now. जो तरीके के कपड़े जो लोग हम अभी पहनते हैं उसके अलग कपड़े पहने थे उन्होंने, नाइनटीन सेंचुरी के कपड़े पहने थे। एंड थर्ड चीज जो उसे पता चली वो स्टीम इंजन थी। वो देखता है तो इसे हम किस, क्या लिख सकते हैं, then Charlie saw steam engine train and then he remembered that this type of trains were last used in the nineteen century. तो इस तरीके से उसे थोड़ा डाउट होता है कि वो नाइनटीन सेंचुरी में पहुंच चुका है। एंड लास्ट में हमें लिखना है कि then Charlie purchases a newspaper named the World which was dated of 1894, and this is how Charlie ascertained or Charlie confirmed that he has reached the 19th century. Clear?
अब हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। Why did Charlie run away run away from the third level? ये भी आपके लिए होमवर्क है, बहुत ही इजी क्वेश्चन, बहुत ज्यादा इजी क्वेश्चन है। चार्ली Third Level से क्यों भागा, बहुत ही इसका इजी आंसर है। What work did Sam set in Galesburg? Why why what would Sam have done in Galesburg for his living? Why? यहाँ पे एक हेल्पिंग वर्ब नहीं लाएगा, ओके। तो यहाँ पे मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ ये क्वेश्चन पूछा क्या है। ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि सैम ने गैल्सबर्ग में क्या वर्क स्टार्ट किया एंड वो क्या वर्क करना चाहता था और क्या वर्क वो नहीं कर पाया और क्यों, ये भी मैंने आपको लास्ट में एक्सप्लेन किया। तो इसका एक्सप्लेनेशन क्या होगा, सैम जो है वो वहां जाके अपना जॉब प्रैक्टिस करना चाहता था, बट डिफरेंट जॉब। कौन सा जॉब? एग्रीकल्चर करना। वहां पे जाके वो एग्रीकल्चर करना चाहता था। वो साइकेट्रिस्ट का काम वहां क्यों नहीं कर सकता था? क्योंकि नाइनटीन सेंचुरी के टाइम पे हर कोई खुश था। उस टाइम वर्ल्ड वॉर भी नहीं हुआ था, ना फर्स्ट हुआ था ना सेकंड हुआ था, हर कोई खुश थे, इसलिए साइकेट्रिस्ट की जॉब उसकी वहां चलती नहीं, क्योंकि किसको ही डिप्रेशन में था ही नहीं, इसलिए उसे वहां जाके दूसरा काम करना पड़ा। Clear? Next question, what does Charlie think think of Grand Central, what did discovered there? Okay, did के बाद फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब यूज होता है। What does Charlie think, think of Grand Central? What did he discover there? अब यहाँ पे पूछा गया कि चार्ली थर्ड थर्ड लेवल के बारे में क्या सोचता है एंड उससे वहां क्या पता चला। तो अब क्या पता चला के बारे में हमें फिर से वही चीज लिख देना है जो हमने इस क्वेश्चन पे लिखा, हाउ चार्ली एसर्टेन। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, वो देखता है कि लाइट्स की जगह गैस लाइट लगी हुई है, मशाल लगी हुई है एंड लोगों ने डिफरेंट टाइप के कपड़े पहने हैं, वहां स्टीम इंजन की ट्रेन चल रही है एंड जो न्यूज़पेपर वो परचेस करता है उसमें 1894 का डेट उसे मिलता है। एंड नाउ वो क्या सोचता है Third Level के बारे में, वो सोचता है कि Third Level एग्जिस्ट करता है, Third Level पे जाया जा सकता है, लोगों को पता नहीं कि Third Level एग्जिस्ट करता है, बट हाँ कोई ना कोई तरीका तो जरूर है कि Third Level पे जाया जा सकता है। ये उसका थिंकिंग रहता है Third Level के बारे में। और यहाँ पे हमारी जो स्टोरी है the third level by Jack Finney वो कंप्लीट हो जाती है। बहुत ही अच्छी स्टोरी थी, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट स्टोरी है एंड इसके क्वेश्चंस जनरली देखें कि हर एक दो साल में रिपीटेडली आए हैं and most of the cases long answer questions में इसके जो क्वेश्चन है वो आते हैं। तो लास्ट क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया चार्ली क्या सोचता है और उसे क्या दिखा, ये हमारा लॉन्ग आंसर का क्वेश्चन था। तो ये आपको लंबे वर्ड्स में लिखने हैं। क्लियर? तो अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट स्टोरी के साथ। Till then good bye, thank you, take care, जय हिंद।